नमस्कार दोस्तों कुफ्रिल डी सिरप का उप्योग किया जाता है। कुफ्रिल डी सिरप की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। कुफ्रिल डी सिरप को कैसे लेना recommended होता है। कुफ्रिल डी सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। कुफ्रिल डी सिरप को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सला दे सकते है। कुफ्रिल डी सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको कुफ्रिल डी सिरप को आपके डोक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। कुफ्रिल डी सिरप को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद अधिक आ सकती है। बीमारी होने पर, अस्थमा होने पर, हाइपर्थाइरोइडिज्म होने पर, डाइबिटीज कंट्रोल में न होने पर और पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर कुफ्रिल डी सिरप को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना कुफ्रिल डी सिरप को नहीं लेना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक कुफ्रिल डी सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। अगर आपको कुफ्रिल डी सिरप को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है। और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है, तो आपको डॉक्तर से दोबारा परामर्ष लेना चाहिए, ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके. अगर किसी व्यक्ति को कुफ्रिल डी सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है, तो ऐसे व्यक्तियों को कुफ्रिल डी सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए. प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए कुफरिल डी सिरप का सेवन करना सुरक्षित वर रेकेमेंड़ नहीं है कुफरिल डी सिरप मा के गर्प में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में कुफरिल डी सिरप मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कुफ्रिल डी सिरप को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कुफ्रिल डी सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।